हेलो अब्रीवन अज मैं तोड़े ना शेयर करूंगी शाही मिक्स वेज हांडी बनादी रस्पी जेता डेकर कोई पार्टी हुए तुसी कोई ओजी रस्पी बनाना चान दे हुए जेडी के बड़ी असानी नर बंज वे पर उस रस्पी दे लुक और टेस्ट रॉयल हुए ए सब तो पहला एक पैन विच में तेन चमच वायल दे गरम करूंगी वायल दे गरम होंदे इस विच में प्याज पाऊंगी दो मीडियम साइज दे प्याज जानू में लंबा लंबा काट ले इना प्याज जानू में फ्राई करूंगी लोटू मीडियम फ्लेम ते लगातार ह लॉन्दे है मैं इनना प्याजानों फ्राई करूंगी फ्लेम हाई नी करनी नहीं ता प्याज ज्यल जार्णगे प्याज गोल्डन ब्रॉण हो चुके निनकाज जान में फ्लेट वीच कटलण इन्ना प्याज्यान में ठंडा करूँगे ति इन्ना देख पेस्ट रेडी करूँगे पेस्ट रेडी करने लिए अद्दा कप में देई दले दस्तो बारा में काजू ले फ्राई कीते होई प्याज इन्ना नुमें ठंडा कर ले और मैं ग्राइंडिंग जार विच काज्यू दें ते प्याज्जानू पाला नूँग इन दम एक पेस्ट रेडी करूंगे पेस्ट रेडी हो चुके पेस्ट नूम एक साइड राकदे न ते हुँन मैं ग्रेवीली मसाला रेडी करूंगे एक बावल विच अद्धा चमच नमक पाऊंगे अद्धा चमच लालमेच पाऊंगे अद्धा चमच तो कार थोड़ी जी हल्दी पाऊंगे अद्दा चमाच ता निया पॉडर एक चमाच जीरा पॉडर अद्दा चमाच गरम साला पाऊंगे एक चमाच कुसूरी मेथी पाऊंगे एक चमाच लसन अदरकता पेस्ट पाऊंगे इसवी थोड़ा जा पानी पाके इसनों मिक्स करूंगे ग्रेवी दमसाला रेडी हो गया है इसनों एक साइड दे रख दूँगे मसाले मिक्स हो चुपके इसनों पकाना रेडी करूँगी एक पैन विश बान थर्ड कप मैं ओयल गरम करूँगी ओयल गरम होन दें इस विच मैं पनीर पाऊंगी सौ ग्राम में पनीर ले इसनों चोटे-चोटे क्यूब्स विच कट ले पनीर नों हलका गोल्डन ब्राउन होन तक मैं फ्राई करूँगी पनीर नों ज्यादा निपकोना जब पनीर नों ज्यादा पका ले ताहे चीड़ा हो जाना है पनीर फ्राई हो चुक है उन्हें इसनों पैन विचों बाहर कड लेना पनीर नू बाहर कड गी इसे पैन विच में कुछ सब्जें फ्राई करूंगी सब्जें विच में लएने अद्धा कप गाजर अद्धा कप फ्रांस बीन्स सब्जें में ब्री काट ले इनर सब्जें में फ्राई करोंगी सब्जें इननक फ्राई करना कि 50 परसंट तक कुक हो जाना लोटू मीडियम फ्लेम ते दो तो तेन मिंट तक इनर सब्जेन में फ्राई करूँगी सब्जेन 50 परसंट कुक हो चुक है और मैं इनर निक प्लेट विच बाहर कर लेना है इसे पैन विच होण मैं गोबी फ्राई करूँगी तुसी इस विच अपनी मनपसल सब्जे आड़ कर सकते हैं मैं इस विच मटरते स्वीट कॉर्न भी यूज करूँगी पर मैं उननों फ्राई नहीं कर रही तुसी चाहूं ता उननों भी फ्राई कर सकते हैं पर उननों फ्राई करन दी जुरूरत नहीं है इस करके मैं उन्हों फ्राई नहीं कर रहे हैं गोबी नों हलकी गोल्डन ब्राउन होन तक मैं फ्राई करूंगी गोबी गोल्डन ब्राउन हो चुकी इसनों मैं पैन विचों बाहर कर लाना मिक्स वा जहांडी दी सारी त्यारी होच चुकी उन में इस दी ग्रेवी रेडी करूंगे रेवी रेडी करूंगे कुछ खड़े मसाले विच मैं लूँगी एक चमच जीरा दो बड़ी लाची तिन चोटी लाची दो लॉंग अद्दा इंच दाल ची नहीं तिन तेज पते एक पैन गर्म करूंगे उस विच तेज चमच मैं ओयल दे पाऊंगे ओयल गर्म होंदे इस विच मैं खड़े मसाले पाऊंगे खड़े मसाले विच मैं हलका जा फ्राई करूंगी जीस नाल इनन दा फ्लेवर ओयल भी चार्ज हुए 20 सेकेंड लिए मैं इनन मसाले नू फ्राई करना है फ्लेम मैं लो रखनी है साबत मसाले फ्राई हो चुके उन मैं स्विच रेडी किता मसाल्या पाऊंगी जीडा के मैं पाऊडर मसाले दा कोड रेडी करके रखे उन्ना मसाल्यान में स्विच पालन लेट तो दो मेंटली इन्ना मसाल्यानू फ्राई करूंगी पाउडर मसाल्यानू खड़े मसाल्यान दें दाल में चंगी तरां पोनलन साल्ला पुन्यांगे उन्न मैं स्विच एड़ करूंगी एक कप ट्मार्टर दा पीस्ट दो मिडियम साइज दे ट्मार्टर में लैसी उन्ना मिक्सी दे जार विच में ग्राइंड कर ले तमार्टर नू मसाल्यान दें दाल में चंगी तरां पूनलना जो तक तमार्टर दा पाणी ड्राइ नी हो जन्द लोटु मीडियम फ्लेम ते लगा तरह लाउंदे होए मैं मसाल्यान नू पुन्णूंगी तमार्टर दा पाणी सुक चुके में स्विच पे आज काजु ते दहींदा पेस्ट एड़ करूंगी इस नो एड़ करके ग्रेवी नो दो तो तेन में ट्ली में पुर्णूंगी फ्लेम में मीडियम रखूंगी जिनना वद्या सादा मसाला पूर ने जाएगा उन्हें वद्या सादी सबजी रेडी होएगी मसाला पूर ने अगे और मैं स्विच फ्राई कीती हूँ या सबजें पाऊंगी गाजर बीन्स गोबी ते पनीरन में पैन विच पाता सबजें दे नाली में पाऊंगी अद्दा कप मटर मटर मैं फ्रोजन यूज का रही हैं जेब सी फ्रेश मटर यूज का रही हूँ ता उन्हान नूपल नम बॉइल कर लो अद्दा कप मैं पाऊंगी स्विच पालग अद्दा कप मैं स्विच पाऊंगी स्वीट कौन ने उबले होई स्वीट कौन ने सारी हैं सब्जिया नूपल मैं स्विच यूज का रही हैं 50% तक कौक ने उन्हान नो थोड़ी देर होई पुकाऊंगी चंगी तरह मिक्स करूँगी अद्दा कप मैं स्विच पाणी आड़ करूँगी ग्रेवी तुसी अपने कॉर्डिंग बना सकती हूँ और मैं ने नू ब्यास ज्यादा नी पुकाऊना क्योंके सब्जिया सेमी क्रंची फॉर्म विची स्वाद लग दियाने ये तुसी ने ओबर कुक कर ले तरह सब्जी स्वाद नी बढ़नी और मैं पैर नू कवर करूँगी कवर करके लो फ्लेम ते तेंतो चार मेंट ली पकाऊंगी सब्जे नू लो फ्लेम ते सब्जी नू पक देंतो चार मेंट हो चुके पैंदा टकन हटाऊंगी तकरीबन सब्जी बढ़न के रेडी हो चुकी है पर हले इस ते खास इंग्रीडियन्ट बाकी है जिस तो बिना है सब्जी अदूरी है जिसी सब्जी नू एमे भी सर्व कर सकते हूं इस सब्जी बहुत स्वाद लग दिया पर जे असी सब्जी वि खास क्रिमी यूज कर सकतें उजान दो द्यु पड्र जम्य हूं पॉलाई भी पा सकतें दो तो तेन चमच इसे चमलाई दे पासकता चंगी तरह मिक्स करूँगे फ्रेश क्रीम मिक्स करके इसनों ज्यादा नहीं पुकाऊना एक मिटले सब जिन में होर पुकाऊऊँगे पैनों कवर करके एक मिटले लो फ्लेमते पुकाऊऊँगे एक मिटले बाद फ्लेम में बंद कर देनी है एक मिटले पुकाऊँगे तो बाद फ्लेम में बंद कर दूँगे तो इसनों एमें कवर करके रखे रहन दूँगे कवर करके रखा ना ओयल सर्फस दे उपर आ जांद है 5 मिंट कवर करके रहके फिर सब जिनों में सर्व करूंगी इससे देख सकते हैं अपनी शाही मिक्स वेज हांडी बनके रेडी हो चुकी है जेडी के बहुत स्वाद बन दी है इसनों रेडी करना दा तीका बहुत असान है बस थोड़ी ची त्यारी कर लो तुसी देखोंगे तोड़ी बहुत ही तेस्टी डिश बनके रेडी हो चेगी तुसी इसनों अपनी पसांदे नान कुल्चे प्रॉंठे जां फिर रोटी नर सर्व कर सकते हैं इस सबजी राइस नार भी बहुत तेस्टी लग दी है तुसी सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो देखने लिए बहुत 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 तन वाद रिवान